What though the field be lost, यहाँ के आप, यहाँ पर आप, आपका पॉइंट जो है कहना चाह रहा है युद्ध में पराजित होना महत्वपूर्ण बात नहीं है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, है ना। यहाँ पे एक जो है, इनकरेजिंग पावर जो है दिखाई गई है आपके शैटन की, है ना। What thought the field be lost, कह रहा है कि युद्ध जो है, युद्ध में जो पराजित होना है ये महत्वपूर्ण नहीं है। ऑल इज नॉट लॉस्ट, कह रहे हैं कि पराजय से कोई हानि नहीं होती क्योंकि इसमें शक्ति कम नहीं होती है, है ना। यानी कि अभी सब कुछ नहीं खोया है, है ना। There is no loss in this defeat for all of their powers are not lost, कहने का मतलब ऑल इज नॉट लॉस्ट, सब कुछ नहीं खोया है। और बोल रहे हैं द अनकंकरेबल विल, और कैसी विल, उनकी इच्छा शक्ति इतनी मजबूत है कि उसे पराजित नहीं किया जा सकते हैं। और आगे कह रहे हैं and study of revenge immortal hate, उसे अपने शत्रु से स्थायी घृणा है और उससे बदला लेने के लिए वह सदैव योजना बनाता रहेगा। And courage never be submit or yield, आगे कह रहे हैं यह इतना अधिक साहसी है कि शत्रु के आगे समर्पण नहीं करेगा। And what is else not be overcome, और क्या कह रहे हैं, जब ये गुण मौजूद है तो ऐसा कोई शत्रु नहीं हो सकता जिसे वो पराजित न कर सके। That glory never shall his wrath or might extort from me, और कह रहे हैं शैतान दावा करता है कि उसके चरित्र का या चमक ना तो ईश्वर का क्रोध और ना ही ईश्वर की शक्ति समाप्त कर सकती, यानी कि उसकी जो चमक है, जो इसकी दृढ़ इच्छा शक्ति है, उसको जो है कोई भी समाप्त नहीं कर सकता है, यानी कि ईश्वर की शक्ति भी नहीं समाप्त कर सकती है। आगे देखिए, to bow to how and use sue for grace with suppliant knee, यहाँ पे कह रहे हैं कि ईश्वर की शक्ति के आगे घुटने टेक कर उसकी पूजा करते हुए गिड़गिड़ा कर वे दया की भीख मांगते हैं, है ना, मांगते, यानी कि कहने का मतलब मांग, यानी कि कह रहे हैं कि जो है ईश्वर के जो है सामने घुटना टेकते और उसके सामने जो है किसकी भीख मांगते, दया की भीख मांगते गिड़गिड़ा कर। और आगे बोल रहे हैं एंड डिफाई हिज पावर, ईश्वर की शक्ति के आगे घुटने टेक कर उसकी पूजा करना। और कह रहे हैं Who from the terror of this arm to let doubt his empire. और कह रहे हैं कि इतने भयानक हथियार होने पर भी ईश्वर को स्वयं अपनी जीत का विश्वास नहीं था। That were लो इंडीड, यह नीचता की बात होती, यानी कि यानी कि कहने का मतलब जो ईश्वर को खुद अपनी जो है शक्ति पर भरोसा नहीं था, इतना मजबूत हथियार होते तो उनके सामने अगर हम गिड़गिड़ा कर जो है दया की भीख मांगते तो ये कैसी स्थिति होती, नीचता की स्थिति होती है, अपने आप को ये लोग कह रहे हैं। और आगे देखिए, that were an ignominy and shame beneath his downfall, यह पराजय से अधिक शर्म की बात होती। Since by fate the strength of God and this imperial substance can not fail. एक देवदूत होने के कारण वे अलौकिक पदार्थ के बने हैं और कैसे हैं, अमर हैं। Since thought experience of this great event, अब जो है उनके पास युद्ध का अनुभव है। इन आर्म्स नॉट वॉर्स, और जो उनके पास हथियार हैं वो ईश्वर के हथियार से बुरे नहीं हैं। इन फॉरसाइट्स मच एडवांस्ड, और कह रहे हैं पूर्व आकलन करने में भी अपने शत्रु से आगे हैं। We may with more successful hope resolve to wage by force guile eternal war irreconcilable. और कह रहे हैं टू कनकर ग्रैंड फो। आगे कह रहे हैं ये जब वे पूर्ण आशा के साथ यह संकल्प कर सकते हैं या कर सकते हैं कि ईश्वर के विरुद्ध अंतहीन युद्ध जारी रखेंगे, यानी कि वो लोग दृढ़ संकल्प करते हैं कि ईश्वर के विरुद्ध वो अंतहीन युद्ध जारी रखेंगे। Who now triumphs and in the excess, और क्या कह रहे हैं कि ईश्वर अब विजय की खुशी के घमंड में खोया हुआ है। Sole reigning holds the tyranny of heaven, क्या कह रहे हैं, उसकी तानाशाही को ललकारने वाला अब कोई नहीं है। So speak the apostate angel, यहाँ पे कह रहे हैं विद्रोही देवदूत ये शब्द बोलता है, है ना। ये सब शब्द कौन बोलते हैं, विद्रोही शब्द देवदूत, है ना, यानी कि शैतान की पार्टी के। अब बोल रहे हैं दाउ इन पेन Thou in pain wanting aloud but racked with deep despair. कह रहे हैं, निराशा और कष्ट की अनुभूति करते हुए वह घमंड से भरे हुए ज़ोर ज़ोर से बोलता है। And him thus answered soon his bold compere compere. फिर बेलजिबब जो है अविलंब उत्तर देता है है ना? शक्ति में बेलजिबब जो है दूसरे स्थान पर है शैटन के बाद। O prince, O chief, O many thorned powers, यानी कि एक एक तरह से एड्रेस कर रहा है, वहाँ उपस्थित असंख्य देवदूतों का राजा कौन है? शैतान है। अब बोल रहा है that led the embattled that led the embattled seraphim to war under the conduct. और क्या कह रहे हैं? शैतान के योग्य नेतृत्व ने इन देवदूतों, यानी कि नेतृत्व में इन देवदूतों ने युद्ध में हिस्सा लिया था, यानी कि जो उसके साथ वहाँ पर फेंक दिए गए हैं नरक में, उनके लिए कह रहा है कि जो है शैतान के साथ इन सबने मिलकर जो है किसमें हिस्सा लिया था? युद्ध में हिस्सा लिया था। And and in dreadful deeds fearless endangered heaven's perpetual king. यहाँ पे कह रहे हैं कि वे निर्भीक होकर लड़े और स्वर्ग के स्थायी राजा ईश्वर के लिए खतरा उत्पन्न कर दिया। And put to proof his high supremacy, उन्होंने ईश्वर की सत्ता का विरोध किया। Whatever upheld by strength or chance or fate, और वे बोले उन्होंने ईश्वर को यह सिद्ध करने पर मजबूर कर दिया कि वह उस पद के वास्तव में योग्य हैं और जो है यह सौभाग्य से प्राप्त नहीं हुआ है। आगे कह रहे हैं too well I see and rue the dire event. कह रहे हैं कि हानि के विषय में सोचते हुए बेलजिबब विलाप करता है, है ना। और क्या कह रहे हैं, that with sad overthrow and foul defeat hath lost as us heaven. और क्या कह रहे हैं कि इस दुखद पराजय के कारण उनसे स्वर्ग छूट गया है। And all this mighty host in horrible destruction laid thus low. और बोल रहे हैं कि इतनी बहादुरी सेना के होते हुए भी, यानी कि बहादुर सेना के होते हुए भी वे भयानक रूप से बर्बाद हो गए हैं। As far as gods and heavenly essence can perish. और कह रहे हैं अलौकिक पदार्थ से बना होने के कारण वे इससे अधिक बुरी अवस्था में नहीं जा सकते, इससे बुरी अवस्था नहीं पा सकते।
For the mind and spirit remains invincible and vigour soon returns. यहाँ पे देखिए, for the minds and spirit remains invincible express it is the quality of heavenly angels that their mind and soul remains undefeated. यानी कि इस लाइन को इन्होंने एक्सप्रेस करने के लिए क्या है, या स्वर्ग के देवदूतों का गुण है कि वे अपने मन व आत्मा से कभी पराजय महसूस नहीं करते हैं, है ना। एंड विगर सून रिटर्न्स, और क्या कहते हैं, इसके अतिरिक्त उनकी खोई हुई शक्ति तुरंत ही वापस आ जाती है। Though all our glory extinct, जो कुछ खोया है वह बाहरी चमक है। And happy state here swallowed up in endless misery. कह रहे हैं कि सबसे बड़ा नुकसान यह है कि वे स्वर्ग से वंचित हो गए और उनके आनंदों के स्थान पर अत्यंत कष्ट भोग रहे हैं। But what if he our conqueror whom I know of force believe almighty since no less than such could have overpowered such force as ours. आ, ठीक है, और बोल रहे हैं कि अब शैतान ईश्वर को सर्वशक्तिमान मानने के लिए तैयार है, क्योंकि उसकी पराजय केवल सर्वशक्तिमान के हाथों ही हो सकती थी। आगे कह रहे हैं, have left us there अब our spirit and strength entire strongly to suffer and support our pains. कह रहे हैं कि उनका अनश्वर शरीर उनके लिए अभिशाप बन गया है, क्योंकि यह उन्हें अनंत काल के लिए इस यातना को सहने के लिए मजबूर कर देगा। दैट वी मे कह रहे हैं कि उनका अनश्वर शरीर उनके लिए अभिशाप बन गया है, क्योंकि यह उन्हें अनंत काल के लिए इस यातना को सहने के लिए मजबूर कर देगा।
Suffice.
That we may no suffer this vengeful ire. और आगे कह रहे हैं कि जो है that we may no suffer this vengeful ire. उन्हें इस प्रकार तड़पते हुए देख क्रोधी ईश्वर को बहुत क्या मिलेगी, शांति मिलेगी। आगे बोल रहे हैं ये, to deem mightier service as his thralls by right of war. युद्ध में विजयी होने के कारण प्राप्त अधिकार के द्वारा ईश्वर उनसे भारी भारी काम करवा सकता है, ठीक है, वॉट एवर हिज बिजनेस भी। और क्या कह रहे हैं, उसके आदेश का पालन करने को वे बाध्य हैं। Here in the heart of hell to work in fire or do his errand in the gloomy deep. और कह रहे हैं कि इस नरक के जलते हुए कुएँ में उन्हें कोई भी तुच्छ कार्य करने के लिए लगाया जा सकता है।
What can it then avail, या किस प्रकार का लाभदायक सिद्ध किया जाए। दावेट, पराजय के कारण या नरक में होना। वी फील स्ट्रेंथ अनडिमिनिश्ड, शक्ति कम नहीं हुई है। A eternal being to undergo eternal punishment, और क्या कह रहे हैं, अमर होने के कारण उन्हें कभी भी इस कष्ट से छुटकारा नहीं मिलेगा। वेयर टू, ठीक है, इन शब्दों को सुनकर विद स्पीडी वर्ड्स यानी कि तुरंत, ठीक है, द आर्क फ्रेंड यानी कि शैतान जो शैतान के लिए एक्सप्रेस किया गया है यहाँ पे, फॉलन चेरब है ना, पराजित देवदूत के लिए। To be weak is miserable, यहाँ ये भी लाइन बहुत important, to be weak is miserable, क्या कह रहे हैं कि कमज़ोर महसूस करना अवश्य ही दुख की बात है। और बोल रहे हैं डूइंग आर सफरिंग, कैद से निकलने के लिए कुछ करो या सदैव कष्ट भोगो। But of this be sure, और क्या है, यह निश्चित है। To be out good never will be our task, क्या कह रहे हैं, उनके जीवन का उद्देश्य कोई अच्छा कार्य करना नहीं है। But ever to do ill our sole delight, वे तो केवल बुरे कार्यों के लिए ही बने हैं, केवल वे बुरे कार्य ही करेंगे। As being the contrary to his high will, वे ईश्वर के श्रेष्ठ इरादे नष्ट कर देंगे। होम वी रेसिस्ट, ईश्वर के श्रेष्ठ इरादे नष्ट करने करके उसे परेशान करना ही उनका क्या है, उद्देश्य है। If then his providence, if then his providence, God's wisdom यानी कि ईश्वर की बुद्धि है ना। उसके बाद कह रहे हैं आउट ऑफ आवर इल और बुरे कार्य है ना। सिक्स यहाँ पे अटेम्प्ट करने के लिए कहा गया है, यानी कि if then his providence out of our ill seeks to bring forth good, कह रहे हैं यहाँ पर ईश्वर उनके बुरे कार्यों को अच्छे कार्यों में क्या करेंगे, बदलने का प्रयास करेंगे, है ना। और फिर आगे देखिए क्या कह रहे हैं ये, our labours must be to pervert that end, और उनका जो है उद्देश्य क्या रहेगा, उनका प्रयास क्या रहेगा, यहाँ पे लेबर आर लेबर अटेम्प्ट के लिए, प्रयास के लिए प्रे-, प्रेजेंट किया गया है। टू प्रिवेंट दैट एंड, यानी कि उद्देश्य उनका क्या कह रहे हैं, उसको नष्ट कर देना, है ना। Still to find means of evil, यानी कि बुराई के रास्ते को खोजना, यानी कि ईश्वर अच्छाई के रास्ते को खोजेंगे, वो उसमें में से बुराइयाँ खोजेगा, कौन, शैतान, है ना। और आगे कह रहे हैं प्रिवेंट दैट एंड, हाँ still to find means of evil, और उसमें से क्या हमेशा खोजेंगे? बुराई खोजेंगे। और क्या करें? Which oft times may succeed so as perhaps shall grieve him. और क्या करेंगे वे? ईश्वर के प्रयासों को नष्ट करके ये ईश्वर को क्या करेंगे? परेशान करेंगे, है ना, ग्राइव करेंगे। और उसके आगे बोल रहे हैं ग्राइव हिम। फिर उसके बाद ये बोल रहे हैं इफ़ आई फेल नॉट, अगर मैं इसमें फेल नहीं हुआ, ठीक है, and disturb his inmost counsels from their distant aim, है ना। और बोल रहे हैं कि उसकी सफलता उसकी मन की शांति को नष्ट कर देगी। किनकी सफलता? शैतन की। यानी कि अगर वो अच्छाई को बुराई में बदल देंगे तो उनकी सफलता किसकी शांति को नष्ट कर देगी? भगवान की नाश शांति को, है ना। डिस्टेंड एम, है ना, उनका जो है उद्देश्य पूरा हो जाएगा। बट सी, यानी कि यहाँ पे कहने का मतलब मार करने को ध्यान दो, है ना। द एंग्री विक्टर, ईश्वर के लिए कहा गया है यहाँ पे, गॉड के लिए, hath recalled his ministers of vengeance and pursuits back to the gate of heaven. और कह रहे हैं ईश्वर ने अपने देवदूतों को स्वर्ग के द्वार पर एकत्रित होने को कहा है, है ना। The sulphurous hail shoot after us in storm, स्वर्ग से नर्क की ओर होने वाली गंधक की वर्षा के लिए यहाँ पे एक्सप्रेस किया है, है ना। Overblown hath led the fiery surge, और क्या कह रहे हैं, गंधक की वर्षा से नरक में अग्नि की मात्रा में वृद्धि होती है, ठीक है। The precipice of heaven received us falling, यानी कि उस दरार से जिससे उन्हें फेंका गया था उसके लिए एक्सप्रेस किया गया है। And the thunder winged with red lightning, है ना। और यहाँ पे गंधक की वर्षा से बहुत शोर हुआ था, ठीक है। The fall of the sulphur was noisy. और आगे बोल रहे हैं इम्पिचुअस रेस, यानी कि हिंसक तूफान, वायोलेंट स्टॉर्म के लिए यहाँ पे एक्सप्रेस किया गया है। Perhaps hath spent his shafts and cease now, ceases now, ठीक है। और क्या कह रहे हैं, गंधक की वर्षा बंद हो गई है, सीज हो गई है। और बोल रहे हैं टू बिलो, यानी कि यहाँ पे रोर करने के लिए, दहाड़ने के लिए कहा गया है। Through the vast and boundless deep, यहाँ पे इसको नर्क के लिए एक्सप्रेस किया गया है। बहुत ही बड़ा गहरा खाई, यानी कि जो है जो कुआँ था वो आग का, सल्फर की आग का, उसके लिए एक्सप्रेस किया गया है। हिल यानी कि नर्क के लिए, नरक के लिए, है ना। Let us not slip the occasion, और क्या कह रहे हैं, इस अवसर का लाभ हमें उठाना चाहिए, इस अवसर को खोना नहीं चाहिए। स्कॉर्न यहाँ पे घृणा के लिए एक्सप्रेस किया गया है, है ना। और आगे बोल रहे हैं हेटर्ड के लिए आर सेशियट फ्यूरी, है ना, यहाँ पे जो है सेशियट फ्यूरी जो है ईश्वर की घृणा के क्रोध में कमी आ गई है। कहने का मतलब है गॉड्स एंगर इज सेटिस्फाइड है ना, जो गॉड का एंगर था वो अब सेटिस्फाई हो गया। इसके लिए यानी कहने का मतलब उसकी घृणा या क्रोध में कमी आ गई है। उन्हें इस अवसर का कहने का मतलब लाभ उठाना चाहिए। संभवतः उनके प्रति ईश्वर की घृणा या क्रोध में क्या आ गई है, कमी आ गई है, है ना। Fury yield it from our foe, और जो है अपने जो शत्रु से है उससे बदला लेने के लिए हमें तैयार हो जाना चाहिए। और आगे देखिए, Seest thou you, seest thou here express you can see, है ना, तुम देख सकते हो। Yon dreary plain forlorn and wild, कैसा चारों तरफ केवल उजड़ा हुआ दृश्य दिखाई देता है, है ना। वो डंजियन हिल के लिए कह रहा है जहाँ पे वो लोग पड़े हैं, चारों तरफ क्या दिखाई दे रहा है, उजड़ा हुआ दृश्य दिखाई दे रहा है। द सीट ऑफ डिसोलेशन, है ना, चारों तरफ क्या है, बर्बादी है। सीट ऑफ डेजोलेशन, है ना। देखिए ना, see thou you dreary plains forlorn and wild, है ना, द सीट ऑफ डेजोलेशन, चारों तरफ बर्बादी है। वॉइड ऑफ लाइट, और किसका कमी है, प्रकाश की, है ना, प्रकाश की कमी है, चारों तरफ क्या है, अंधकार है, है ना। और सेव, यहाँ पे सेव यूज किया गया है एक्सेप्ट यानी कि छोड़कर, है ना, एक्सेप्ट यानी कि छोड़कर, व्हाट द ग्लैमरिंग, है ना, हल्का धीमा एकदम प्रकाश आ रहा है, है ना। और बोल रहे हैं ऑफ दिस लिविड फ्लेम्स, है ना, लिविड फ्लेम्स यहाँ पे ब्लू फ्लेम्स के लिए कहा गया है ना, आग की जो है नीली नीली लपटें निकल रही है, जो अभी सल्फर की है ना लपटें, उसके लिए एक्सप्रेस किया गया है। और बोल रहे हैं कास्ट पेल एंड ड्रेडफुल, कैसी है, प्रोड्यूस हॉरिबल डिम लाइट, कैसी लाइट वहाँ पे उत्पन्न हो रही है, एक डरावनी हल्की सी रोशनी जो है बना रही है, जो नीली नीली फ्लेम है और जो लपटें हैं, है ना। फिर दिदर यानी कि there at a little distance, थोड़ी सी दूर पर स्थित है ना। लेटस टेंड यानी कि निर्णय लेना चाहिए, डिसाइड करना चाहिए, है ना। और आगे बोल रहे हैं from off the tossing of these fiery waves, यानी कि आग की तूफानी लहरों में होते हुए हार्बर्स, यहाँ पे शेल्टर के लिए, शरण पाने के लिए कहा गया है, ठीक है। रिजेम्बलिंग यानी कि संगठित हो करना है अपनी सारी सेना को, जो है रीयूनाइट कर रहा है, यानी कि करने की कोशिश भी कर रहा है, ठीक है, एफ्लेक्टेड पावर्स, है ना। और क्या कर रहा है, डिफीटेड आर्मी, यानी कि पराजित सेना, इस तरह करके अपनी सेना को संबोधित कर रहा है। और क्या कर रहा है, consult how we may win forth most offend our enemy, our enemy, है ना। और क्या कह रहे हैं कि अपने दुश्मन अर्थात ईश्वर को किस प्रकार चोट पहुंचाई जाए, यानी कि वो सबको आवाहन करके बुला रहा और यानी कि एक तरह से षड्यंत्र जो है रच रहा है, किसके खिलाफ, गॉड के खिलाफ। Are on loss now repair, यानी कि खोई हुई ताकत को पुनः किस प्रकार से प्राप्त किया जाए। How recover this dire calamity, है ना, कष्टों पर विजय प्राप्त की जाए। What reinforcement we may gain from hope, यानी कि केवल आशा ही की जा सकती है, है ना। इस तरह रेंस-, रेनफोर्समेंट कर रहा है, यानी कि उन लोग को उत्तेजना दे रहा है आपका शैतान, है ना। रिजोल्यूशन फ्रॉम डिस्पेयर, किससे, तभी उन्हें जो है निराशा से मुक्ति मिलेगी, है ना। We may gain from hope, तभी उन्हें आशा का संचार होगा। और उसके साथ साथ ही इफ़ नॉट, अगर वो ऐसा नहीं कर सकेंगे, ठीक है, व्हाट रेजोल्यूशन फ्रॉम डिसअपेयर, यानी कि कहने का मतलब फ्रीडम फ्रॉम फ्रस्ट्रेशन, यानी कि तभी उन्हें जो है निराशा से मुक्ति मिलेगी। कष्टों को किस प्रकार से विजय प्राप्त की जाए और किस प्रकार से निराशा से मुक्त हुआ जाए, यानी कि इस तरह करके सबको संगठित करके वो एक तरह से आ, अपनी जो कैपिटल बनाया है उसने पिंडामोनियम में, उसमें जो है इस तरह का जो है एक अपनी सभा बुलाता है और इस तरह की संकल्प आपस में लेता है और एक दूसरे से विचार विमर्श वो लोग करते हैं। The Satan talking to his nearest mate, यहाँ पे नियरेस्ट मेट बेल्जिबब के लिए कहा गया है क्योंकि बेल्जिबब ही शक्ति में उसके बाद दूसरा स्थान और वही उसके एकदम पास में है, उसी को एड्रेस कर रहा है आपका शैतान, है ना, टॉकिंग कर रहा है, एड्रेस कर रहा है नियरेस्ट मेट से अपने, और कह रहा है या और देखिए आपका मिल्टन क्या कर रहा है, with head uplift above the wave and eyes that sparkling blazed, और कह रहे हैं कि जो है उस समय उसका सर आग की लपटों से ऊपर है और उसकी आँखें आग की तरह जल रही हैं, ब्लेड जलने के लिए कहा गया है यहाँ पे। और आगे बोल रहे हैं ये, his other parts besides prone on the flood extended long and large, और क्या कह रहे हैं कि उसका जो है शरीर का जो भाग है यानी कि काफ़ी क्षेत्र को घेरे हुए है, है ना, spread over a large area, काफ़ी क्षेत्र में फैला हुआ उसका शरीर, भारी भरकम शरीर किसका, आपके शैतान का, है ना। और आगे बोल रहे हैं lay floating many a route, lay floating many a route here express to covering the area of many miles four, यानी कि बहुत सारे जो है क्षेत्र को कई मील तक वो घेरे हुए हैं। और बोल रहे हैं in bulk as huge, bulk means जो है विशाल के लिए कहा जाता है, है ना? बल्क इन ह्यूज कहने का मतलब भारी भरकम शरीर, हैवी लार्ज बॉडी शैटन की। और देखिए आगे बोल रहे हैं द फेबल, फेबल यहाँ पे पौराणिक मिथिकल जो है स्टोरी के लिए कहा जाता है, है ना, मिथोलॉजिकल स्टोरीज के लिए आ, कह रहे हैं कि as whom the fables name the monster size. और आगे बोल रहे हैं टाइटन और, और earth born that war on Jove. अब यहाँ पे टाइटन जो है कौन था, हु वाज द टाइटन, यानी कि ग्रीक मैथोलॉजी के अनुसार according to Greek mythology myth Titans was born of earth heaven who rebelled against Zeus, है ना। तो टाइटन कौन था? ये टाइटन्स बेटा जो है एक मॉन्स्टर था और इसका जन्म स्वर्ग और धरती के संयोग से हुआ था, है ना। तो ये क्या है, पौराणिक गाथाओं के अनुसार इसने ज्यूस के से विद्रोह कर दिया था, यानी कि उनके खिलाफ जो है खड़ा हो गया था। कौन? टाइटन्स। यानी कि आपके जो है शैटन की कंपेयर उसी से की जा रही है यहाँ पे, है ना। और फिर आगे बोल रहे हैं Briareus, who was the Briareus, he was also a monster demon, है ना। और क्या था ये Briareus? A monster with a hundred arms. Briareus एक ऐसा दैत्य था जिसके सौ बाहें थी, यानी कि सौ हाथ थे। और आगे है देखिए दूसरा नाम है टाइफून। टाइफून कौन था? He was also a monster, है ना, जैसे आपका ब्रायरस था, but he has monster with hundred heads, यानी कि ही हैज़ हंड्रेड हेड्स, यानी कि उसके कितने सर थे? सौ सर वाला दैत्य था, है ना, सौ सिर वाला दैत्य था। कौन आपका? टाइफून। और आगे बोल रहे हैं whom the den by ancient Tartarus held. और जो है टारसस यहाँ पे एक प्लेस है, कौन सा place? A chief city of monster with Cilicia, है ना, a chief city of Cilicia. Ancient Greek poets hold that Typhon lived in a Sicilian den. और क्या कहते हैं यहाँ पे, ये टेरेसस क्यों दिया है? ये जो है एक गुफा है, सिसिली का प्रमुख नगर है। ऐसा माना जाता है कि टाइफून सिसिली के एक पिंजरे में रहता है। और आगे क्या कह रहे हैं देखिए, उसी की डेन में, होम द डेन, है ना, बाय द एंशिएंट टारेसस हिल, ठीक है। और आगे बोल रहे हैं आर दैट सी बीस्ट। अब यहाँ पे सी बीस्ट लेवियाथन किसके लिए दिया गया है? वेल के लिए, है ना, वेल मछली के लिए गया है, दिया गया है यहाँ पे सी बीस्ट लेवियाथन, यानी कि वेल के लिए दिया गया है। और बोले हैपली, यहाँ पे देखो H A P L Y, haply the word express to perhaps, शायद, है ना। अब यहाँ पे देखिए Leviathan which God of all his works created hewest the swim the ocean stream him haply slumbering on the Norway foam. The pilot of some small night foundered skiff, deeming some island oft as seamen tell with fixed anchor in his scaly rind. अब देखिए यहाँ से यहाँ तक ये मतलब है, यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो है शैटन की तुलना जो है वेल नामक समुद्री दैत्य से की जा रही है और या की जा सकती है, ठीक है। और कह रहे हैं कि बहुत सारे नाविक बताते हैं कि किस प्रकार एक छोटे जहाज़ का कैप्टन रास्ता भटक गया है, है ना, और रात में अंधेरे में एक वेल को टापू समझ बैठा है और शरीर की धारियों को उसने अब टापू समझकर उसी पे लंगर फंसा दिया और शरण प्राप्त कर ली, है ना। वेल बहुत बड़ी मछली होती है तो उसने किस क्या सोचा, it is just like island, है ना, और वहीं पर अपना जो है लंगर फंसा देते हैं और उसे टापू समझ के, और कैप्टन जो है वहाँ पर जो है लंगर फंसा के वही रात में वो लोग क्या लेते हैं, शरण ले लेते हैं, है ना। देखिए यहाँ पे लिखा गया है नाइट फाउंडर्ड स्किफ, यहाँ पे बताया गया है boat or a ship wandering in night, यानी कि छोटा सा जहाज जो पायलट रात में रास्ता भटक जाते हैं और उसके यहाँ पे स्लम्बरिंग एक्सप्रेस होते हुए हैपली है परहैप्स के लिए। और देखिए डीमिंग सम आइलैंड, और deeming some island express to the whale को टापू समझ बैठे हैं ना, mistaken by mistake they thinks that the whale is island. और आगे बोला है with fixed anchor in his scaly rind, और स्केली राइंड का क्या किस लिए कहा गया है, उसके शरीर पर जो धारियाँ बनी है उसी में अपना लंगर फंसा देते हैं, एंकर उसके लंगर के लिए कहा गया है ना। और बोल रहे हैं मोर्स बाय हिज साइड, है ना, मोर्स बाय हिज साइड. और क्या कह रहे हैं, केवल वे, यानी कि वेल के शरीर को आइलैंड समझकर उस पर वो अपनी नाव बांध देते हैं, है ना। और बोले हैं under the lee, under the lee यानी कि वहाँ पे शेल्टर ले लेते हैं, शरण ले लेते हैं वहीं पर। और बोल रहे हैं wild light invest the sea, यानी कि the sea is dark in night, समुद्र कैसा है, रात में समुद्र एकदम अंधकारमय था और उसी कन्फ्यूजन में वो उसको जो है समझते हैं ये आइलैंड और वहीं पे अपना इनको जो है फंसा देते हैं और वहीं पर जो है शेल्टर ले लेते हैं। एंड विश्ड मॉर्न डिलेज, है ना। और क्या कह रहे हैं, विश्ड मॉर्न डिलेज, और यहाँ पे बोल रहे हैं कि morning come late to those who wait for it, और वे जो लोग सुबह की प्रतीक्षा करते हैं उनके लिए सुबह में देरी होती है। कहने का मतलब यही है यहाँ पर कि कैप्टन आकुलता से सुबह की प्रतीक्षा करता है और सुबह बहुत देर से होगी या देर से आएगी। Come to next, So stretched out huge in length the arch fiend lay. और आप देखिए क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, सो यहाँ पे एक्सप्रेस इन दिस मैनर, इस प्रकार से, है ना। और आगे बोल रहे हैं ये सर्च्ड आउट, यहाँ पे इसके लिए कहा है स्ट्रेच, यानी कि एक तरह से एक्सपेंडेड के लिए, फैलाने के लिए यहाँ पे एक्सप्रेस किया गया है। जिस तरह वो अपनी बॉडी को फैलाए हुए था, कौन आपका शैतान है ना, स्ट्रेच्ड आउट फैलाया हुआ था द आर्क फाइन, और आर्क फाइन मीन्स यहाँ पे शैतान यानी कि बैताल के लिए कहा गया है, शैतान के लिए, है ना, शैतान के लिए। और आगे बोल रहे हैं ले, ले यानी पे यानी कि ऐसे फैला हुआ शरीर एकदम फैलाता है, है ना, कौन, शैतान। इस प्रकार शैतान अपनी विशालकाय शरीर को फैलाता है। और आगे देखिए chained on the burning lake, और बर्निंग लेक में जलती हुई झील में और जंजीरों से कैसा है, बंधा हुआ, चेंड है यानी कि बंधा हुआ है, है ना। और आगे कह रहे हैं यहाँ पे नॉर एवर, ठीक है, thence had risen or heaved his head but that the will and high permissions of all ruling heaven left him at large to his own dark designs. और आगे क्या कह रहे हैं देखिए यहाँ पे, यानी कि ईश्वर की अनुमति के बिना तो वह सिर उठा भी नहीं सकता है ना। देखिए यहाँ पे क्या ना, हैड राइजन और हेव्ड हिज हेड, यानी कि ईश्वर की इच्छा के बिना वो अपना जो है सर इधर उधर भी नहीं कर सकता है ना, गॉड्स विल और परमिशन के बिना। और बोले लेफ्ट हिम एट लार्ज, यानी कि ईश्वर ने उसे स्वतंत्र छोड़ दिया है कि वो भी कुछ जो भी चाहे वो अपने हिसाब से कर सकता है, है ना। ऐसा क्यों किया है उन्होंने, to his own dark designs, यानी कि to make effort of doing evil, यानी कि बार बार बुरा करने का वो प्रयास करता रहे, है ना, इस तरह यानी कि उसे स्वतंत्र छोड़ दिए। और बोल रहे हैं दैट विड रिट्रीटेड क्राइम्स, और जो है क्या करता रहे वो अगेन एंड अगेन, बार बार क्या करता रहे, डूइंग मोर क्राइम्स, जो है पाप करता रहे और इस तरह से अपराध करता रहे और उसका करने का प्रयास करता रहे। और बोल रहे हैं he might heap on himself damnation, और क्या कह रहे हैं, इसे इसके लिए उसे क्या दिया जाएगा, इटर्नल पनिशमेंट, है ना, गॉड इज पनिशमेंट, यानी कि गॉड्स पनिशमेंट दिया जाएगा, उसे दैवीय दंड दिया जाएगा। While he sought evil to others, यानी कि कब क्यों दिया जाएगा उसे दंड गॉड के द्वारा। Satan wanted to spoil other, क्योंकि वो दूसरों को क्या करना चाहता है, समाप्त करना चाहता है, बर्बाद करना चाहता है ना। और आगे देखिए यहाँ एक वर्ड दिया गया है इनरेज्ड, है ना, enraged here the means the angers caused by failure, यानी कि असफल होने के बाद क्रोधित होगा। कौन क्रोधित होगा? आपका शैतान क्रोधित होगा, है ना। और मेलाइस यहाँ पे हेट के लिए दिया गया है, घृणा के लिए। और सब्ड यहाँ पे served word express for the resulted, उसके परिणाम स्वरूप। इन्फिनाइट यानी कि असीमित यानी कि लिमिटलेस। और आगे बोलना है रिबल कन्फ्यूजन्स, है ना, आ, असीमित जो है बर्बादी का कारण, रैत पे यहाँ पे फिर एंगर के लिए यूज़ किया है, और वेंजेंस प्रतिशोध के लिए, है ना। पूरी लाइन का यहाँ पे मतलब heap of himself damnation while he sought evil of other and the enraged might see how all his malice served but to bring forth infinite goodness, grace and mercy shown on man by him seduced but on himself terrible confusion, wrath and vengeance poured, है ना। कह रहे हैं यहाँ पर पूरी तरह से बोल रहे हैं कि बुरी योजनाओं के द्वारा बार बार अपराध करेगा और उसे अधिक से अधिक दंड दिया जा सकेगा, है ना। क्रोध में भर कवा या देखे कि घृणा के कारण उसकी ही बर्बादी हो रही है ना, यानी कि घृणा से वही स्वयं भ्रमित हो रहा है और जिस मनुष्य को वह बर्बाद करना चाहता था वह आनंदपूर्वक ईश्वर की दया और कृपा प्राप्त कर रहा है ना। यहाँ पे देखिए on many by his him seduced, यानी कि जिसे वो परेशान करना चाह रहा था, but on himself terrible confusion, wrath and vengeance, लेकिन इस सब गुण के कारण वो सब स्वयं ही इससे कष्ट भोग रहा है और बाकी जिसे परेशान करना चाह रहा था वो भगवान की कृपा से अच्छे से जी रहे हैं ना, गुडनेस, ग्रेस, मर्सी, है ना, भगवान की। अब चलिए come to the next, forthwith upright the rears from off the pool. यहाँ पे forthwith express to the immediately, तुरंत, है ना। अब जो है यहाँ पे देखिए क्या कहा जा रहा है, रियर्स मीन्स यहाँ पे राइजेज यानी निकलता है, फ्रॉम ऑफ द पूल यानी कि out of the lake of fire in hell, नर्क की आग की नदी के बाहर, यानी कि कहा गया है तुरंत शैतान उस आग की नदी के बाहर निकलता है, है ना। और आगे बोल रहे हैं his mighty stature, sorry, his mighty stature on each hand the flames. और क्या कह रहे हैं कि उसका बलवान शरीर आग की लपटों में घूमता है, है ना। और बोल रहे हैं deriving backward slope their pointing spears and rolled in billows.
Levels the amidst the horrid wail. और क्या कह रहे हैं कि जैसे यानी कि दोनों तरफ लहरें झुक जाती हैं, है ना, जब वो घूमता है, शरीर अपना जो है लपटों में जब घुमाता है तो दोनों तरफ की लहरें नीचे झुक जाती हैं और लपटें एक भयानक नदी का निर्माण करती हुई प्रतीत होती हैं, है ना। वेल मीन्स नदी, गहरी घाटी या भयानक नदी का निर्माण करती हुई प्रतीत होती हैं, है ना। Then with expanded wings he steered his flight, और अपना पंख फैलाता है कौन, आपका शैटन, है ना, और पंख फैलाकर उड़ान भरकर वह अंधेरी शरण, ठीक है, अंधेरी शरण स्थल पर पहुँच जाता है। अब देखिए एलॉफ्ट यानी कि ऊपर उठता है, और क्या है, इनकम्बेंट किसके लिए यूज़ किया गया है, टेकिंग सपोर्ट यानी कि हल्का सा सहारा लेकर। The darky air, dusky air, sorry dusky air यानी कि डार्क एयर ऑफ हिल, यानी कि नर्क के जो अंधकार में वातावरण होता है वो कैसा फील करता है, अनयूजुअल, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। क्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फील करता है, वेट, है ना। यानी कि कहने का मतलब है नर्क की हवा एक असाधारण बोझ महसूस करती है, किसकी वजह से, उस शैटन की प्रेजेंस की वजह।